साध संगत जी बड़े प्रेम से कहिए जी धन निरंकार जी। साध संगत जी Haribhajan Das official चैनल की तरफ से आप सभी को आस्था का महापर्व, मानवता का महापर्व छठ पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं। छठ पूजा की बहुत बहुत बधाई हो आप सभी को। छठ पूजा हमारे हिंदुस्तान में ही नहीं पूरे विश्व में जो है बड़े धूमधाम से इस समय मनाया जा रहा है। ये हमारी पवित्र पावन धरती बिहार की धरती से प्रचलित ये पर्व आज पूरी दुनिया में फैल चुका है और बहुत धूमधाम से इसे हम सभी मनाते हैं और बहुत आनंद आता है। ये नदी के तीर पे जाते हैं, तालाब में या कहीं भी जहाँ पानी होता है वहाँ पानी में खड़े होकर के, और इसमें छठ पूजा में विशेष रूप से देखें तो सूर्य देवता की पूजा की जाती है। छठ पूजा, छठ माता के इस पूजा में सूर्य देवता की ज्यादातर के पूजा की जाती है। सूर्य देवता को जल दिया जाता है, अर्घ दिया जाता है सुबह, यानी सूर्यास्त के समय ही बहने चली जाती हैं और सूर्य उदय तक मतलब रहती हैं। तो एक प्रकार से अंधकार से प्रकाश की ओर। तो एक शब्द आया संपूर्ण हरदेव वाणी में कि ज्ञान का सूरज उदय हुआ तो जीवन में उजियारा है, मन के भीतर से भ्रमों का दूर हुआ अंधियारा है। ज्ञान का सूरज उदय हुआ तो सही गलत को जान लिया, अविनाशी का पता चला है, नश्वर को पहचान लिया। ये नश्वर कौन है जिसका कभी नाश नहीं होता, जिसका कभी विनाश नहीं होता? यही ये छठा तत्व है, यही छठ है जिसका कभी विनाश नहीं होता, जो अविनाशी है। ईश्वर अंश जीव अविनाशी, चेतन अमल सहज सुख राशि। ये ईश्वर का अंश जो है आत्मा, यही तो छठवां तत्व है। पांच तत्व की तो ये शरीर है, क्षित जल पावक गगन समीरा, पंच रचित यह अधम शरीर है। शरीर को अधम कहा गया। ये पांच तत्वों के शरीर है, लेकिन इसमें जो छठवां तत्व है यही छठ है। और इस छठ को जानना जरूरी है। और ये छठ को कैसे जानेंगे, तो इसके लिए हमें सतगुरु की शरण में जाना होगा। यही बता सकते हैं कि छठवां तत्व क्या है। आत्मा और परमात्मा की पहचान सतगुरु से होती है। तो आइए, ज्ञान का सूरज उदय हुआ तो राह नजर अब आई है, दर बदर की ठोकरों से बचकर मंजिल पाई है। ज्ञान का सूरज उदय हुआ तो हुई है रोशन आत्मा, कहें हरदेव देख लिया है कण कण में परमात्मा। जो कण कण में परमात्मा को देख लिए, इस छठवें तत्व को देख लिए, उनकी तो छठ हो गई। तो ये छठ पूजा जो है, इस छठ को जान करके किया जाए। पूजा करते होता है पूर्ण जानकारी, पू से पूर्ण, जा से जानकारी पूजा। तो पूर्ण जानकारी के साथ हम यह पर्व करें।
छठा तत्व, पांच मिले पांच में छठा कहाँ जाए रे, ये छठा तत्व कहाँ जा करके मिलेगा, इसकी जानकारी करें। तो यही छठ पूजा है। दास को भी बहुत आनंद आता है जब भी त्योहार आते हैं तो हर त्योहार पे वीडियो बना करके आपसे शेयर करने में बहुत आनंद आता है। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और कुछ सुझाव देना हो तो कमेंट में आप सभी सुझाव दे सकते हैं कि किस प्रकार का वीडियो बनाया जाए, आपको ये अच्छा लगता है या नहीं लगता है। अगर इस पर्व के प्रति आपके कुछ सुझाव है तो भी दे। छठ पूजा हम धूमधाम से करें, लेकिन छठवें तत्व की जानकारी भी जरूर हम करें कि इस पांच तत्वों में कौन सा ऐसा छठवां तत्व है कि जब ये है तो ये पूरी शरीर चल रही है, हिल रही है, डोल रही है, खा रही है, पी रही है, हंस रही है, बोल रही है। और जब छठवां तत्व काम करना बंद कर देता है, छठवां तत्व शरीर से निकल जाता है, तो ये शरीर किसी काम की नहीं रहती। ये पांचों तत्व जो है फिर पांचों तत्वों में मिल जाते हैं। ये शरीर का वजन, एक विचार आया कि शरीर का वजन, जितने भी लोग शरीर में है इसका वजन है कुछ ना कुछ। जैसे किसी का सत्तर किलो का वजन है, किसी का अस्सी किलो का वजन है, किसी का नब्बे पंचानवे किलो का वजन है, किसी का साठ किलो है, किसी का पचास किलो, यानी सबका वजन तो जरूर है। जिनका शरीर है उनका वजन कुछ ना कुछ तो जरूर है। एक बच्चा भी जन्म लेता है तो उसका भी वजन अढ़ाई किलो तीन किलो का वेट जरूर होता है। तो ये वजन शरीर का हमारा है। अब हम कहीं भी जाते हैं, बाजार में जाएं, घर पे जाएं, ट्रेन में जाएं, बस में जाएं या कहीं भी हम जाएं, तो ये वजन तो हमारे साथ ही रहता है। ऐसा नहीं कि हम सत्संग में आए हैं तो वजन घर पे रख के आए हैं, वजन लेकर के चलते हैं। तो इस वजन को कौन लेकर के चलता है कि एहसास भी नहीं होता। अगर यही हम मार्केट से थोड़ा सब्जी ले लेते हैं झोले में, दो किलो आलू प्याज टमाटर अगर ले लिए सब्जी, और दो किलो चार किलो का वजन रहता है, झोला लेकर के हाथ में टांगते हैं तो हाथ एकदम दर्द करने लगता है। अब घर पहुंचते पहुंचते जैसे कोई भी घर का सदस्य मिलता है तुरंत आए इधर आइए, पकड़ो झोला पकड़ो, तुरंत बहुत हाथ दुख रहा है, तुरंत झोला दूसरे को पकड़ा देते हैं। यानी दो चार किलो वजन हम लेकर के नहीं चल सकते, दर्द करने लगता है। और ये जो सत्तर किलो का वजन है, ये अस्सी किलो का जो वजन है, पचास किलो का वजन है, चालीस किलो का वजन है, इस वजन को कौन लेकर के चल रहा है? यही तो छठवां तत्व है जो है, तो इस वजन को लेकर के चल रहा है। हम सीढ़ी चढ़ रहे हैं, उतर रहे हैं, एहसास नहीं हो रहा है। तो ये छठवां तत्व यही छठ माता है, यही पिता है। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविड़म त्वमेव, त्वमेव सर्वम मम देव देव। यही तो सब कुछ है, जो कुछ नहीं है यही सब कुछ है।
तो आइए एक बार फिर से आप सभी को Haribhajan Das official चैनल के तरफ से, हरि भजन दास के तरफ से आप सभी को छठ पूजा की ढेर सारी शुभकामनाएं और खूब आनंद लीजिए, खूब छठ पूजा कीजिए। और ये आस्था का पर्व है, कहते हैं कि आस्था है तो बंद दरवाजे में भी रास्ता है। बहुत कठिन भक्ति है, पानी में खड़े होना, ठंडे के मौसम में खड़े होकर के रात भर वेट करना सूर्य देवता का उदय होने का, ये बहुत बड़ा जो है एक आस्था का विषय है, एक विश्वास का विषय है। विश्वास है तो हम छठ पूजा करें। लेकिन ये छठा तत्व कौन है? आए हैं इस जहां में, क्या काम है हमारा, ठहरेंगे किस मकान में जब लौटेंगे दोबारा। ये छठवां तत्व जा करके कहाँ फिर मिलेगा, इसका भी हमें जानकारी करना जरूरी है। इस मानव जीवन में आए हैं तो इसका लक्ष्य यही है कि अपने की पहचान, खुद की पहचान, खुदा की पहचान। ये जीवन ही हमें भक्ति के लिए मिला हुआ है, मुक्ति के मिला हुआ है। कहते भी है कि बड़े भाग्य मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सदग्रंथ ही गावा, साधन धाम मोक्ष करि द्वारा, पाई न जय पर लोक सवारा। ये जीवन हमें अपने लोक पर लोक संवारने के लिए मिला हुआ है। मोक्ष का द्वार है मानव का चोला, मानव का शरीर। चौरासी लाख योनियों में सबसे महत्वपूर्ण, सबसे सुंदर, सबसे बेस्ट जो है ये योनि जो मानव जन्म ईश्वर ने हमें दिया है, तो ये किस लिए मिला हुआ है, इसे भी हम जानें और हर त्योहार हर पर्व का खूब आनंद लें। लेकिन ये छठा तत्व की जानकारी जरूर करें, सतगुरु से मिल करके और इस छठवें तत्व की जानकारी करें, क्योंकि आत्मा का अगर जानकारी हो जाएगा तो परमात्मा का भी जानकारी हो जाएगा, क्योंकि उसी का तो अंश है, इसी ईश्वर का तो अंश है आत्मा। आत्मा, परमात्मा, संत, सदगुरु, इनमें कोई भेद नहीं होता, बस बर्फ पानी का अंतर होता है। तो दास जो है ज़्यादा समय आप सभी का नहीं लेना चाहेगा। एक बार फिर दिल से आप सभी को छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएं। प्यार से कहिए धन निरंकार जी।